Hello everyone, welcome back to this channel. दोस्तों, आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और बहुत सारा पानी पी रहे होंगे। दोस्तों, अगर कोई आज मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं, इस चैनल पे मैं हर बार एक अलग-अलग प्रोडक्ट का ऑनेस्ट रिव्यू और साथ में डेमो लेकर के आपके साथ आती हूँ। तो शेयर करती हूँ उस प्रोडक्ट के बारे में वो सब जानकारी जो मैंने अपने खुद का एक्सपीरियंस से कलेक्ट किया है। मैंने अपने लिए जो प्रोडक्ट को यूज़ किया और उसका क्या मेरिट्स हुआ, क्या डीमेरिट्स, वो सब बातें मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। वो सब जानकारी आपको पहुँचाने की कोशिश करती हूँ ताकि आपको वो प्रोडक्ट अपने लिए चूज़ करना है, नहीं करना है, आपको सूट करेगा नहीं करेगा, वो सब बातें मैं आप अच्छे तरह से जान सकें और आपका मनी वेस्ट ना हो। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो भी पसंद आएगा। हर तरह की तरह, हर बार की तरह इस बार भी मैं एक नया प्रोडक्ट के साथ आपके लिए ये वीडियो लेकर के आई हूँ। तो दोस्तों, अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और ऑल में प्रेस करिएगा ताकि मेरा हर नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए, मेरा कोई भी वीडियो आपको मिस ना हो और सही जानकारी आपको मिल पाए ताकि आप अपने लिए सही प्रोडक्ट चूज कर सकें। ठीक है, तो दोस्तों, क्योंकि आज का आप थंबनेल देख के जान ही गए होंगे कि आज का प्रोडक्ट क्या है। तो आज का प्रोडक्ट है एंटी एजिंग क्रीम के बारे में। ठीक है, तो एंटी एजिंग क्रीम के बारे में हम बाद में बात करेंगे। अभी मैं कौन सा प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो भी मैं आपके साथ डिटेल्स में शेयर करूँगी, उसका क्या रिजल्ट मेरे को मिला है वो भी मैं शेयर करूँगी। बट उससे पहले कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि हर कोई को जानना चाहिए ताकि आपको वो प्रोडक्ट लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए वगैरह वगैरह सब कुछ इजी हो। आपको वो प्रोडक्ट चूज़ करना है नहीं करना है वो आप परफेक्टली कंफ्यूजन में ना रहे हैं और वो चीज़ आप चूज़ कर सकें। तो उसके लिए मैं आप लोगों के साथ कुछ हल्की एक दो मिनट लगेगी, वीडियो को छोड़ के मत जाइए या फिर स्किप मत करिएगा, क्योंकि अगर ये जानकारी आपके पास नहीं होगी तो आपका मनी आगे अभी तक वेस्ट होता आया है तो आगे भी वेस्ट होता ही रहेगा। तो इसीलिए हम ये जानकारी सुन ले सुन लीजिए आप, ताकि आपको इजी हो जाए। तो सबसे पहले अगर हम एंटी एजिंग क्रीम के बारे में बात करें तो एंटी एजिंग क्रीम कब यूज़ करना चाहिए? एंटी एजिंग का मतलब तो सबको ही जानते हैं। दूसरा सबसे बड़ा सवाल है कि हमको कब से ये वाला एंटी एजिंग क्रीम जो है इस्तेमाल करने चाहिए अपने लिए, राइट। तो दोस्तों, बहुत सारे वीडियो आपने यूट्यूब में देखे होंगे, बहुत जन आपको सजेस्ट किए होंगे कि 20 से 25 साल सॉरी आप 30 साल के बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगी, अगर आप अभी 23 क्रॉस कर चुके हैं या फिर 23 एज में हैं, 22, 23 में, तो आप इमीडिएटली एंटी एजिंग क्रीम को एज ए नाइट क्रीम के हिसाब से यूज़ करना स्टार्ट कर दीजिए, ताकि आपको आगे में चल के आपकी स्किन में कोई भी प्रकार की, किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। 20-22 साल क्यों मैं बोल रही हूँ, बाई बीस बाईस तो नहीं, तेईस चौबीस साल की उम्र से आप शुरू कर सकते हैं, क्योंकि अभी का जो एनवायरनमेंट हम लोग का है, अभी का जो सिचुएशन है, सारा पॉल्यूशन में भरा हुआ है। आपका ना खाना ऑर्गेनिक मिल रहा है, वो भी पॉल्यूटेड है, और हर चीज़ पॉल्यूशन में ही है। पानी भी हमको अच्छे से साफ नहीं मिल पा रहा है, तो वो सबको हम नज़रअंदाज तो नहीं कर सकते ऑब्वियसली। और वो सारे चीज़ है जो हम लोगों का हेल्थ को अंदर से भी और बाहर से भी हार्म करता है। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ दोस्तों, अभी के सिचुएशन, अभी के एनवायरनमेंट के हिसाब से आप अगर 23, 24 तक पहुँच गए हैं तो यही बहुत ही सही टाइम है, आप एंटी एजिंग क्रीम को एज ए नाइट क्रीम शुरू कर सकते हैं, राइट। और अगर आप अभी 30 हैं या फिर कोई भी उम्र है आपका, 24 के बाद मैं बोल रही हूँ, कोई भी उम्र है, तो बेझिझक आप ये क्रीम को स्टार्ट करना स्टार्ट कर सकते हो, यूज़ करना शुरू कर सकते हो। तो सबसे पहले हम एंटी एजिंग क्रीम क्यों यूज़ करना हमको चाहिए, उसके बारे में हम पहले बात करें। तो दोस्तों, एंटी एजिंग क्रीम हमारी त्वचा को डैमेज होने से बचाती है। हर एंटी एजिंग क्रीम में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में रहती है। अगर आप कोई भी एंटी एजिंग क्रीम अभी यूज़ कर रहे हैं अपने लिए, तो उसमें ज़रूर चेक करिए कि एंटीऑक्सीडेंट का परसेंट कितना परसेंट में वो वहाँ पे मौजूद है। एंटीऑक्सीडेंट क्या होता है, एंटीऑक्सीडेंट का काम क्या है? एंटीऑक्सीडेंट वो चीज़ है जो हम लोगों का त्वचा को, हम लोग का स्किन को डैमेज होने से रोकती है, फ्री रेड फ्री रेडिकल्स को रोकते हैं। अब ये फ्री रेडिकल्स क्या है? फ्री रेडिकल्स को अगर हम आ, समझाने के लिए मैं अगर आपको लेमन लैंग्वेज में बताऊं तो वो होता है कचरा जी, जो कि हम लोगों का बॉडी में केमिकल चेंजेस के वजह से इकट्ठा होता है और वो धीरे धीरे अगर स्किन में इकट्ठा होता जाए तो आपकी स्किन में डार्क स्पॉट्स, पिगमेंटेशन, ब्लेमिशेस, झाइयाँ, झुर्रियाँ ये सब देखने को मिल जाता है। तो एंटीऑक्सीडेंट हमको स्किन में चाहिए है, वो अंदर से भी और बाहर से भी। तो अंदर के लिए तो हम हेल्दी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स वो सब ले सकते हैं, बट बाहर के लिए ऑब्वियसली हम market based chemical based product का ही यूज़ करने के लिए बाउंड हो जाते हैं, राइट। तो इसीलिए अगर हमको कोई भी एंटी एजिंग क्रीम लेना है तो सबसे पहले हम उसमें देखेंगे एंटीऑक्सीडेंट का प्रॉपर्टीज कितने परिमाण में है, ठीक है, और वो जो फ्री रेडिकल्स को वो हटा देता है ताकि हम लोगों का स्किन जो है वो ड्राई ना हो सके। अगर स्किन ड्राई होता जाएगा तो उसमें झाइयाँ, झुर्रियाँ, पिगमेंटेशन जैसे आपको सारा प्रॉब्लम दिखाई देने लगेंगे। तो अब आपको संक्षेप में मैं आपको बता दी कि एंटीऑक्सीडेंट क्या होता है और एंटी एजिंग क्रीम में एंटीऑक्सीडेंट का प्रेजेंस कितना ज़्यादा महत्व रखता है। अभी आपको समझने में इजी हो गया होगा कि एंटी एजिंग क्रीम क्या है, उसको किस उम्र से हम शुरू कर सकते हैं और क्यों करना चाहिए और कब करना चाहिए। अब डिपेंड करता है कि कौन सा एंटी एजिंग क्रीम हम यूज़ करें। तो देखिए दोस्तों, हर कोई का स्किन टाइप जो होता है वो अलग अलग होता है। आप सबसे पहले अपना स्किन टाइप के बारे में कंफर्म होइए कि आपका स्किन कौन से टाइप है, क्या आपको सूट करता है, क्या नहीं करता है, उस बेसिस में आप अपना प्रोडक्ट को जज कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के प्रोडक्ट के बारे में। उससे पहले अगर ये वीडियो आपको अभी तक थोड़ा सा भी पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिएगा और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भी मत भूलिएगा। तो आज का हमारा जो प्रोडक्ट है वो है एंटी एजिंग क्रीम, जो कि मैं अभी करंटली यूज़ कर रही हूँ। वो है Olay age protect anti ageing cream. ये long lasting and moisturisation provide करेगा, जो कि प्रोडक्ट दावा कर रहा है। इसमें आपका कुछ सबसे पहले इसका पैकेजिंग के बारे में बात करें तो देखिए ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा पैकेजिंग है। डार्क ब्राउन और लाइट येलो कलर में आता है। तो पैकेजिंग इसका कार्डबोर्ड पैकेजिंग है। आउटर पैकेज में इसका इंग्रेडिएंट्स के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए इस इस एंटी एजिंग क्रीम में जैसे कि मैं आपको बताई, एंटीऑक्सीडेंट का आपको परिमाण देखना ही होता है और इसमें और क्या-क्या है सारा इंग्रेडिएंट्स आपको डिटेल्स में इसमें मिल जाएगा। दूसरा है कि आपका ये व्हाट इट डज, क्या करेगा क्या नहीं करेगा। तो ये बोल रहा है कि ये आपका स्किन में हाइड्रेट प्रोवाइड करेगा, आपकी स्किन में इलास्टिसिटी को मेंटेन करेगा, आपका स्किन को डल होने से बचाएगा, स्मूथ रखेगा, मॉइस्चराइज रखेगा और आपको आपका स्किन को धीरे-धीरे क्लीन करके स्मूथ एंड लॉन्ग लास्टिंग रखेगा आपका स्किन की सफलनेस को, ठीक है। तो दूसरा इसको यूज़ कैसे करना है, सिंपल है दोस्तों। ये जैसे कि हर क्रीम को आप यूज़ करते हो, आपका फेस क्लीन करने के बाद इसको आप नेक से लेकर के आपका फेस में पूरा अच्छे से मसाज कर सकते हो। आई के में कांटेक्ट नहीं होना चाहिए, अगर हो भी जाता है तो आप इसको धो लो। ये तो बेसिक है, हर कोई क्रीम में रहता है, आपको पता ही है। दूसरा, अगर हम इसका सेल्फ लाइफ के बारे में बात करें तो दोस्तों ये तीन साल की आपकी सेल्फ लाइफ आ जाती है और इसका प्रोडक्ट क्वांटिटी जो है 40 ग्राम का प्रोडक्ट क्वांटिटी है। इसमें फोर्टी ग्राम का प्रोडक्ट आपको थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ इसका एम आर पी है, जो कि आप अगर ऑनलाइन में सेल के दौरान परचेज करते हो तो ये आपको थ्री ट्वेंटी तक भी आराम से मिल जाता है। तो बस यही है इसका, और यहाँ पे उसका कैसे यूज़ करना है वो बताया है। तो छोड़िए इसको, हम चलते हैं अंदर का इसका पैकेज में। और ये कुछ इस तरह का ओपन होगा और अंदर का पैकेजिंग देखिए बहुत ही सुंदर है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर, बहुत पसंद आया मेरे को। इसमें भी आपका सेम लिखा हुआ है, आपका एक्सपायरी डेट और आपका एमआरपी, नेट क्वांटिटी भी मेंशन किया गया है। ओले के लोगों से के साथ आपका age protect anti ageing cream का भी मेंशन किया गया है। डायरेक्शन अंदर भी आपको मिल जाएगा, बाहर भी मिल जाता है। और ये जो इसका कैप है देख रहे होंगे, इसका जो बॉडी है ये आ, प्लास्टिक का बॉडी में है और जो उसका कैप है वो ब्लैक कलर का ग्लॉसी लुक पे आ रहा है, बहुत ही सुंदर सा है। तो अगर हम इसका कंसिस्टेंसी के बारे में बात करें तो देखिए ये रोटेट होके आपका ओपन हो रहा है, कुछ इस तरह का आप देख सकते हैं। कलर इसका जो है वो परफेक्ट वाइट कलर है, बहुत ही इसका टेक्सचर भी आप देख सकते हैं, रनी नहीं है, बिल्कुल ही क्रीम कलर है। बहुत ही अच्छा सा इसका फ्रेगनेंस आ रहा है, बहुत माइल्ड फ्रेगनेंस है। अगर नाइट क्रीम के हिसाब से यूज़ करें तो आपको बहुत ही अच्छा ये जो नहीं बोलते हैं फ्रेगनेंस भी काम करता है आपको नींद लाने में, तो ये भी उसी हिसाब से आपको काम करेगा। दूसरी बात अगर इसकी करें देखते हैं लगा करके कि ये स्किन में कितना जल्दी ब्लेंड होता है। तो दोस्तों देखिए, अभी मैंने फेस पे अपना कुछ भी नहीं यूज़ किया है, कुछ भी नहीं, बस फेस वॉश करके मैं बैठी हुई थी। और चलिए मैं आपको ये क्रीम अपने फेस में ही यूज़ करके दिखाती हूँ। तो आप इसको एज ए मॉइस्चराइज़र भी रात को यूज़ कर सकते हैं। अगर घर में है, Makeup नहीं करना है तो आप इसको दिन में भी यूज़ कर सकते हैं। ये एज ए नाइट क्रीम नहीं है, बस एंटी एजिंग क्रीम है। आपको इसको अच्छे से अपने पूरा फेस में मसाज करना है। आप नेक में भी कर सकते हैं। और ये लगाने के बाद दोस्तों बहुत ही स्मूथ फील हो रहा है, सफलनेस एक ठो लग रहा है आपके गालों में पूरा अच्छे से। और ये देखिए पूरा ब्लेंड भी हो गया, कहीं पर भी ज़्यादा ऑयली नहीं है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, चिपचिपा नहीं लग रहा है, बिल्कुल स्लिपरी है इसका टेक्सचर। और क्रीम का जो फ्रेगनेंस है बहुत ही मस्त आ रहा है दोस्तों। ऑनेस्टली अगर मैं इसको बताने जाऊं तो ये मैं इसको यूज़ कर रही हूँ लगभग, ये मेरा सेकंड बॉटल है। और फर्स्ट जो मैं यूज़ की कंटिन्यूअली मैं इसको यूज़ की, उसके बाद मैं दूसरा प्रोडक्ट ट्राई कर रही हूँ क्योंकि उसका भी रिव्यू आप लोगों के साथ मैं ज़रूर जल्दी से शेयर करूँगी। और ये इसका मेरा जो रिज़ल्ट है ना, ऑसम, मैं बोलूँगी ऑसम है इसका रिज़ल्ट, क्योंकि मेरा थोड़ा सा अभी अंडर आई में डार्क सर्किल होने लगा था और ब्लेमिशेस तो नहीं था, बट हाँ जो अंदर का मुझे डार्क सर्किल हो रहा था और एक दो लाइंस यहाँ पे दिख रहे थे मेरे को, एक साइड में ही यहाँ पे एक दो लाइंस आ रहे थे, वो मेरा बिल्कुल से हट गए हैं। अभी आप देख रहे होंगे कुछ भी नहीं है, अभी एक भी लाइन आप नहीं देख पाएंगे। तो जी हाँ, ये ओले का प्रोडक्ट मेरे को बहुत सूट भी किया है। दूसरा मैं आपको बता दूं कि मेरा स्किन जो है वो एक्सेस ड्राई में जाता है, समर के टाइम में ये ड्राई टू एक्सेस ड्राई में चला जाता है। तो ये प्रोडक्ट मुझे बहुत ही ज़्यादा सूट किया, बहुत ही अच्छा सूट किया है और मुझे इसका रिजल्ट भी बहुत पसंद आया। फाइन लाइंस, रिंकल्स ये दूर कर रहा है। और साथ में अगर आपका डार्क सर्कल, अगर अंडर आई डार्क सर्कल ज़्यादा नहीं है, डीप नहीं है, स्टार्ट हो रहा है आपका अंडर आई में थोड़ा थोड़ा डार्क होना, तो वो भी इसमें दूर हो सकता है दोस्तों। ये जो दावा करता है कि आपका मॉइस्ट, आपको पूरा लॉन्ग लास्टिंग मॉइस्चराइज देगा, तो हाँ, ये मीडियम स्किन के लिए, मतलब नॉर्मल स्किन के लिए तो लॉन्ग लास्टिंग मॉइस्चर ज़रूर देगा, बट मेरे जैसे एक्सेस ड्राई स्किन के लिए ये लॉन्ग लास्टिंग नहीं है। बट ऑनेस्टली ये चार से पाँच घंटे तक आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रख रहा है, फेस को मॉइस्चराइज रख रहा है। मैं बहुत प्रीफर करती हूँ इसको घर में हमेशा लगा के छोड़ दूँ। और आप देख रहे हैं अभी मेरे चेहरे पे कुछ भी नहीं लगा हुआ था, कुछ भी नहीं, बस मैंने यही क्रीम लगाया है और मेरा स्किन जो है वो बहुत ही स्मूथ सफल लग रहा है। साथ ही में एक शाइनी लुक आ रहा है, आप ये सब देख सकते हैं, ये सब देख सकते हैं, बिल्कुल से शाइनी लुक आ रहा है। ऑयल ही नहीं है दोस्तों, ये ऑयल बिल्कुल भी नहीं है। देखिए ऑयल होता तो चला जाता एक बार ऐसे पोंछने से, बट ये जो है वो साइन दे रहा है मेरा हाईलाइट जोन सब में। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा सा इसका आ, लगाने के बाद फील आ रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो जी दोस्तों, अगर कोई भी अभी टीनेज मतलब Anti-Aging cream यूज़ करना चाहते हैं या फिर कोई भी एज में है तो आप ओले के क्रीम के साथ जा सकते हैं। और बात करूं अगर इसका एफर्ट की, तो जी ये 40 ग्राम क्वांटिटी 349 रुपीज़ में काफ़ी अफोर्डेबल है। इससे अच्छा anti ageing cream I think इतना कम दाम में हमको नहीं मिलेगा। तो ये बिल्कुल ही सही टाइम होगा, आप इसको चूज़ कर लीजिए या फिर इसको अपने नाइट केयर रूटीन में एज कर, यूज़ कर लीजिए, अभी शामिल कर लीजिए। और अगर कोई भी कॉलेज गोइंग गर्ल हैं तो आप इसको दिन में भी एज ए क्रीम आपका इसको यूज़ कर सकते हैं या फिर नाइट क्रीम की तरह भी आप इसको यूज़ कर लीजिए। Anti-Aging cream नहीं है तो आप ये सोचिए कि ये अब बस आपका नाइट क्रीम है और आप इसको यूज़ करिए, देखिए आपको आपका स्किन बहुत ही स्मूथ हो जाएगा, सफल हो जाएगा, डल नहीं लगेगा और आपका स्किन का जो ग्लो है वो भी ग्लो करेगा। जैसे ये साइन मैं आपको बताई वो साइन भी आएगा इसमें और लॉन्ग लास्टिंग मॉइस्चर ऑब्वियसली होगा दोस्तों। तो मैं ऑब्वियसली ये रेकमेंड करूंगी, आप भी एक बार ट्राई करके देखिए, अफोर्डेबल है कहीं पर भी। और अगर आप नायका अमेज़न में ट्राई करेंगे तो ये आपको डिस्काउंट में भी मिल जाएगा। हो सके तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी, अगर आप चाहें तो वहाँ से भी परचेज इजीली कर सकते हैं। जहाँ नायका, फ्लिपकार्ट, अमेज़न कहीं का भी अगर कम प्राइस में मिल जाएगा तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी, आप उस वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये जो वीडियो है आपको हेल्पफुल हुआ होगा, आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, पहले भी बोल चुकी हूँ अभी भी, और जल्दी से जुड़ जाइए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे चैनल के एक छोटा सा फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ जो कि होगा ऑनेस्ट रिव्यू, बिल्कुल इस तरह से ही। तो फिर मिलेंगे कोई एक और प्रोडक्ट के साथ। अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट का रिव्यू जानना है तो कमेंट में आप मेरे से बात कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कुछ भी क्वेश्चन हो तो मैं उसका जल्दी से आपको रिप्लाई करने की कोशिश भी करूंगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खूब सारा पानी पीजिए, पॉजिटिव रहिए एंड खुश रहिए। बाय।